नमस्कार मैं शालिनी और आप देख रहे हैं नेशन न्यूज आपकी अवाज आए बढ़ते हैं आशकी बड़ी खबर की ओर मैदान में जाने का रास्ता भूल गए भारतिये कप्तान का मज़ेदार वीडियो हुआ वाइरल भारतिये कप्तान रोई शर्मा के बूलने की आदत से क्रिकेट फैंस अच्छी तरह वाकिफ है रोई शर्मा को अपने बूलने की आदत के कारण टीम में गजनी का टेग मिला हुआ है रोई शर्मा के भूलने की आदत का एक वाक्या शनिवार को बैंगलूर के एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम पर भी देखने को मिला है भारती कप्तान को मैदान में जाना था जिसके लिए वैं साइड स्क्रीन के पीछे से चलते हुए गए साइड स्क्रीन के पीछे तारों का जमावडा था जिस पर सिर्रोई शर्मा को सोचते हुए गुजर गए फैंस भी कप्तान की इस हरकत को देखकर दंग रह गए थे कुछ लोग चिंतित भी हुए कि रोई शर्मा तारों के बीच सुरक्षित है की नहीं वही कुछ लोग रोई शर्मा को ऐसा करते देग हसी नहीं रोक पाए रोई शर्मा को देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा है की वो कोई रणीती सोचते हुए अपने आप में मगन है और मैदान के अंदर जा रहे हैं इसके लिए उन्हें नहीं पता की सही रास्ता कौन सा है मगर मज़िदार बात तो तब ही जब रोई शर्मा को पीछे से एक शक्स ने आवाज लगा कर रोकने की कोशिश भी की लेकिन कप्तान पर उसका कोई असर नहीं पड़ा दरसर रिशवपंद की जगा 30 दिन विकेट किपिंग कर रहे दुरूब जुरेल ने रोई शर्मा को जाने से रोकने के लिए अवाज भी लगाई मगर कप्तान अपनी अलग धुन में थे और वो सब कुछ नजर अंदाज करते हुए साइड स्क्रीन के पीछे से चले गए फिर जुरेल ने ध्यान रखा कि वो सही जगा से मैदान के अंदर दाकिल हो और उन्होंने ऐसा ही किया पता हो की रिशवपंत गुटने की चोड से परिशान रहे और विकेट के पिंग करने नहीं आए बहरहाल सोशल मीडिया पर रोई शर्मा का यह मज़िदा वीडियो वाइरल हो चुका है कैई यूजर्स का कहना है कि किरिगेटर के मैदान पर रोई शर्मा से मज़िदार केरेक्टर कोई और देखने को नहीं मिला है कुछ यूजर्स ने रोई शर्मा को क्लिप को शेर करते हुए हसने की इमोजी के साथ लिखा इसे देख हसी नहीं रोखी जा सकती खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात अब तक लिए देखते रहिए नेशन नीउस आपकी अवाज